आज जो मैं व्यट्यू आपको दिखाने जारी हूं है लोकी की सबजी तो अभी जो मैं लौकी की सबजी आपको जारा कि दिखाने जारी हूं वह बनेगी बिना लसुन और बिना प्याज के क्योंकि अभी जैसे की सावन चल रहा है तो बहुत लोग लसुन और प्यास बिल्कुल नहीं खाते हैं तो उन लोगों के लिए ये सबजी की रेसिपी बहुत ही बेस्ट है तो प्लीज आप लोग ये सबजी की रेसिपी ज़रूर देखिएगा और घर पर ट्राई ज़रूर करिएगा और बहुत ही ये टेस्टी भी बनती है ये 400 ग्राम लोकी ली हुई है कुछ मिर्चा ली हुई है और 3 मिडियम साइज के टमाटर ली हुए बस यही हम लोग को चाहिए लोकी बनाने के लिए आप और इसके शब्समसाले मिं चाहिए तो चलिए श्टार्ट करते हैं यह सब्जी में कूकर में तो इसको हम लोगोंने कट कर लिया है तर लेति जेए टोचम आजार और नेया बैसे सब्जी हुआ है उट टोचम हैं तो ऑघला माला टोचम है हमआद के लायो जा वो पिषे टोचम कायओ आज रिवकरद है की तॆ सिवर्दा आर शिण क्रली शद्सावा जो ऐटला मासर्म रॉद स्तिवन breveर टेforeं उटाय वाहाि है इसी की सबजी बनानेगी देखिए इस तरह से इसको हम लोगों को पूरा पीस लेना है और इसी से हमको सबची बनाने है तेल गरम होने के बाद इसमें हम लोग सरसो डालेंगें काली सरसो और थोड़ा जीरा भी डालेंगें जीरा और सरसो जो हम लोग ने कूकर में डाले थे तो उसके बाद इसमें टमाटर की जो हम लोग टमाटर को जो मिक्स किये थे टमाटर और मिर्चा का जो पेच्ट बनाए है उसको उपर में डाल देना है देखिये इस तरह का बजागा इसमें नमख डालेंगें इसमें साथ में टिचमश नमख डालेंगें जागम का जागम का जागए जागए वो दो आप वो दो वो जब है जब आपको घर उर टुड़ी जब खड़ी है वो आपको लूप यह बूप लागर इसने प्रश करके थोड़ी सी कर्फूरी में ची भी दाव देरी हूं कर्फूरी मुझे बहुत पसंदर जब इस तरह का हो जाएगा थोड़ा सा इसको फ्राइ करते रहेंगे तो इस तरह का केक्शर आने के पहाँ इसमें हम लोग लॉपी को एक्षा देंगे क doublingлом हो? तो इसको देंगो प्रे शौरेग अट 70S प्रेल यठ्ट देसे वासमिम लॉपी कुछियों में प्राइशके साई तो फ्रेंट दर्स मिनट तक इसको अब लोग इस तरह प्रहने देंगे तो फ्रेंट इस तरह प्रह जाएगा इसमें अब लोग ज्यादा नहीं हाफ को तोड़ी पानी रा देंगे अशी पाव थिसे यह क्या है जो खुंद मोर्ग तक ढउय को प्रूप्र मों करतें इसे बन कर के इसे प्रोप्त करें हो बाख करsको अब इसमें हम लोग कुछ धन्यापत्याइट करतेंगे दन्यापत्य सब्जी बहुत ही अच्छी लिखी है तो देखिए ये हमारी सब्जी बनकर हो गई है अब खाके देखिए को बहुत ही यमी लगती है ये सब्जी ना इसमें प्याज जलेगा ना लसून दलेगा आपको ये मेरी लौकी की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेड में चरूर बताईएगा ये जटपट बनने वाली सब्जी है ये तुरन बन जाती इसमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है तो आप इसको जरूर ट्राइगा घर पर और अगर आप मेरे चैनल पर कर अ कर दोब दो कि रेसल लगल से आपको जड़ा तो कि अज़ी हो क Totally